नमस्कार दोस्तों, welcome back to our channel. दोस्तों बात करने वाले हैं CTET exam 2023 के बारे में। भाई इसके बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। इस वीडियो में दोस्तों बात करने वाले हैं इसका जो आंसर की है कब तक आ सकता है, रिजल्ट कब तक आ सकता है, नॉर्मलाइजेशन होगा कि नहीं होगा, अगर होगा तो कितने मार्क्स बढ़ेंगे और आपको पास होने के लिए न्यूनतम कितने मार्क्स चाहिए। ठीक है, तो जो भी चीज़ें हैं दोस्तों आपको विस्तार से बताएंगे, आप वीडियो में अंत तक बने रहिए। भाई अगर बात करें हम इसके प्रश्नों के लेवल की, तो जिसने इसका फर्स्ट और सेकंड पेपर दिया है उनको पता होगा कि इसमें जो प्रश्न का लेवल था क्या था। भाई मॉडरेट टू टफ लेवल के प्रश्न आपको देखने को मिले थे इसमें। ठीक है, मॉडरेट टू टफ लेवल के प्रश्न आपको देखने को मिले थे दोस्तों। अगर बात करें पेपर टू की, तो इसमें जो मैथ और साइंस का पोर्शन है यह काफ़ी अच्छे स्तर का देखने को मिला था। ठीक है, यह हो गई इसके प्रश्नों की लेवल की बात। आइए बात कर लेते हैं इसके आंसर की के बारे में। जो इसका आंसर की है दोस्तों कब तक जारी किया जा सकता है। भाई अगर हम बात करें इसके आंसर की के बारे में, तो इतना मान कर चलिए कि सितंबर के पहली सप्ताह में, ठीक है, सितंबर की पहली सप्ताह में फर्स्ट वीक में इसका जो आंसर की है इसे जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, सारी चीज़ों का एनालिसिस करने के बाद इतना पता चला है कि आपका जो आंसर की है सितंबर के पहले सप्ताह में जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद प्रश्नों पर क्लेम करने का ऑप्शन आपको दिया जाएगा और ये सब चीज़ें होने के बाद इस, इतना मान कर चलिए कि सितंबर की अंतिम सप्ताह में, समझ रहे हैं, सितंबर की अंतिम सप्ताह में आपका जो रिजल्ट है आपको देखने को मिल जाएगा। जी जी हाँ दोस्तों, सितंबर के लास्ट में आपको जो इसका रिजल्ट है सीटेट का देखने को मिल जाएगा। तो भैया कुछ इस तरीके की अपडेट है इसके रिजल्ट और आंसर की के बारे में। आइए बात कर लेते हैं इसके नॉर्मलाइजेशन की। इसमें नॉर्मलाइजेशन होगा कि नहीं होगा। भाई देखिए ऐसा है, जितने भी शिफ्ट वाइज आपके एग्ज़ाम होते हैं उसमें आपका नॉर्मलाइजेशन होता है। ठीक है, जैसे अगर हम बात करें शिफ्ट वाइज जितने भी एग्ज़ाम होते हैं, पहला शिफ्ट और दूसरा शिफ्ट, होता क्या है दोस्तों कि जैसे पहले शिफ्ट में जो प्रश्न का लेवल है मान लीजिए बहुत ही ज़्यादा इजी है और इसमें बहुत ही ज़्यादा टफ है, तो होता क्या है कि प्रश्नों को, प्रश्नों के लेवल को समान करने के लिए नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया अप्लाई की जाती है, ठीक है, इसके प्रश्नों को समान करने के लिए। लेकिन भाई इसमें ऐसा कुछ तो है नहीं, आपका जो एग्ज़ाम हुआ है वो ओ एम आर तरीके से हुआ है, ठीक है। तो ऐसे में आपका नॉर्मलाइजेशन वगैरह नहीं होगा, ठीक है, आपका नॉर्मलाइजेशन वगैरह नहीं होगा। तो कुछ इस तरीके की अपडेट है। आइए बात कर लेते हैं पासिंग मार्क्स की कि न्यूनतम पासिंग मार्क्स आपका कितना होना चाहिए, कितने परसेंट होना चाहिए। तो अगर हम बात करें इसके पासिंग मार्क्स की, तो भैया पासिंग स्कोर आपको बता देते हैं, यू आर कैटेगरी के लिए साठ परसेंट है, डेढ़ सौ में से आपको नब्बे नंबर लाना है, ठीक है, तो आप पास हो जाएंगे। इससे कम नहीं होना चाहिए दोस्तों, इससे ज़्यादा होना चाहिए। डेढ़ सौ में से आपको नब्बे नंबर लाना है। और अगर बात करें दूसरे कैटेगरी की, तो इसके बाद आपका आता है ओबीसी, फिर आते हैं आपके एससी, फिर आते हैं एसटी, और भी जो चीज़ें हैं इनके लिए जो आपका पासिंग मार्क्स रखा गया है दोस्तों, यह है आपका पचपन परसेंट, जो कि आपके बन रहे हैं बयासी मार्क्स के लगभग बन रहे हैं, ठीक है। तो इतना नंबर आपको लाना है, अगर इससे कम होता है तो आप पास नहीं होंगे, इससे ज़्यादा रहेगा तो आप पास हो जाएंगे, ठीक है। तो भैया कुछ इस तरीके की अपडेट है। उम्मीद करते हैं सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। वीडियो को कर दीजिए लाइक मेरे भाई, और चैनल पर पहली बार हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसे अपडेट्स हम आपको देते रहते हैं। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।